Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। एमसीसी के द्वारा 15 percent all India quota, AIIMS, JIPMER, ESIC, central university और डीम्ड यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन आज 27 अक्टूबर 2020 से स्टार्ट होंगे और चॉइस फिलिंग 28 अक्टूबर 2020 से स्टार्ट होकर 2 नवंबर 2020 को क्लोज होगी। ये registration mcc.nic.in की वेबसाइट पर अवेलेबल होंगे। अगर आप भी इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो रजिस्ट्रेशन आपने ध्यान से करना है, किसी भी प्रकार की मिस्टेक न करें क्योंकि आपका यही रजिस्ट्रेशन मॉपअप राउंड तक रहेगा। इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस का वीडियो मैं अलग से बना दूंगा। मैंने वैसे मेरी बुक में ऑल इंडिया कोटा की बुक में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस समझा रखा है, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं और हमारी website www.chopraeducation.com से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने उसमें चॉइस फिलिंग के लिए भी टॉप से लोवेस्ट के क्रम में कॉलेज को दिखाया है, तो जो आप चॉइस फिल करने में भी आप काफ़ी मदद करेगी वो बुक आपकी। अब मैं आपको यहाँ पर इनिशियली स्टेप बता देता हूँ आपने रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो सबसे पहले mcc.nic.in की वेबसाइट पर विजिट करने के बाद आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। इस न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। अभी ये फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, तो जैसे ही ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो इस प्रकार का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको रोल नंबर फिल करना है, एप्लीकेशन नंबर फिल करना है। इसके बाद candidate name, mother name, date of birth, mobile number, email ID और सिक्योरिटी पिन फिल करके आप में सबमिट करना है। यहाँ पर ध्यान रहे कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो आपने एनटीए के फॉर्म को फिल करते समय दिया है वही दें तो बेटर रहेगा। अगर वो आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें न्यू ईमेल आईडी और न्यू मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं। तो इस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन करके आगे के स्टेप जैसे ही ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे मैं आपको समझा दूंगा। तो इस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन बिल्कुल ही केयरफुली करें। तो और कोई अपडेट मिलेगी ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।